आपकी राशी आपका गुडलग 28 अप्रेल 2013 शुक्रवाद क्या है आपके नशीब में? जानते हैं, नेश राशी, शुबरंग, पिला, शुबंग, तीन, बकाया वसूली के प्रयास सफर रहेंगे, व्यावसाईक यात्रा मनोनुकूल लाब देगी, लाब के मौके बार-बार प्राप्थ होंगे, विवेक का प्रयोग करें, बेकार बातों में समय नश्ट न करें, निवेश शुब रहेगा, नौकरी में तरक्की के योग है, व्यापार की गती बनेगी, लाब में वृद्धी होगी, सावधानी, अपनी योजनाय गुप्त रखें, नहीं तो आपका बना बना काम बिगर सकता है, उपाए, गोशाला में जाकर के अपने हाथ से गाए को हराचारा खिलावे, भाग्य का मीटर है, 75 प्रतिशत, और इश्राशी, शुबरंग, नीला, शुबंग, पाच, कोई पुरानी व्यादी परेशानी का कारण बनेगी, विरोधी सक्रिय र कार्य करने की इच्छा रहेगी, प्रभाव क्षेत्र में व्रिद्धी होगी, निवेश शुब रहेगा, सावधानी, आप अपनी उर्जा का सही दिशा में लेगावे, समय आपके पक्ष में है, जितना बड़ा लक्षय बनाएंगे उतनी बड़ी सफलता मिलेगी, उपाए भगवान सूर्य को जल चड़ावे और रविवार व्रत करें, भाग्य का मीटर है, 65 प्रतिशत, मिथुन राशी, शुबरंग, आस्मानी, शुबंग, एक, तीरत दर्शन हो सकता है, सत्सन का लाब मिलेगा, राजकिय सहयोग से कारिय पूर्ण व लाबदायक रहेगे, कारो पूर्ण जन हानी पहुचा सकते हैं, ध्यान रखें, सावधानी, आप अपनी पूरी उर्जा अपने कार्यक शेत्र में लगा दे, आपको बड़ी सफलता मिलने की संभावनाय बन रही है, उपाए, आप भगवान शिव की आराधना करें, भाग्य का मीटर है, 70 प्रतिशत, करक राशी, शुबरंग, नारंगी, शुबंग, दो, बोलचाल में हलके शब्दों के प्रयोग से बचें, प्रती द्वंद्विता कम होगी, शत्रू सक्रिय रहेंगे, जीवन साथी के स्वास्थ्य की चिंता रहेगी, वहन वह मशिनरी के प्रयोग में लापरवाही न करें कींती वस्तुए संभाल कर रखें, ऐसा कोई कार्य न करें जिससे बाद में पच्चता न पड़ें, जोखिम न लें, सावधानी, खर्च पर नियंतरंग करें, जो बात आपको खराब लगे, उस तरह का व्यवहार दूसरों के साथ न करें, साज्यदारी में व्यापार करने से बचें, उपाए, भगवान विश्नु जी की की पूजा करें, भाग्य का मीटर है, पैसाट प्रतिशत, सिंग राशी, शुबरंग, हरा, शुबंग, छे, आपके लिए समय बहुत ही बहतरीन है, आपकी महत्वकांक्षाय पूर्ण होगी, योजनाओं को सफल होने का समय चल रहा है, आपका आत्म बल बढ़ेगा, आत्म विश्वास से बड़े-बड़े काम करेंगे और अपने परिश्वरम से बड़ी सफलता प्राप्त करेंगे, विध्यार्थियों के लिए बहुत अच्छा समय चल रहा है, सेहत का खयाल रखे, सावधानी, बढ़ों की बात म चल राशी, शुबरंग, पिला, शुबंग, आत्म रोजगार में वृद्धी तथा बेरोजगारी दूर होगी, आर्थिक उन्नती की प्रयास सफल रहेंगे, संचित कोश में वृद्धी होगी, नौकरी में प्रभाव बढ़ेगा, शेर मार्केट में सोच समझ कर निवेश करें, संपत्ती के कार्य बढ़ा लाब दे सकते हैं, जंचटों से दूर रहें, घर बाहर प्रसन्नता बनी रहेगी, सावधानी, अपनी योजनाय गुप्त रखें, नहीं तो आपका बना-बना काम बिगर सकता है, उपाए, गोशाला में जाकर के अपने हाथ से गाए को हरा चारा खिलावे, भाग्य का मीटर हैं, 75 प्रतिशत, तुला राशी, शुबरंग, हरा, शुबंग, 6, किसी आनंदोचव में भाग लेने का अफसर प्राप्त होगा, यात्रा लाबदायक रहेगी, विद्यार्थी वर्ग सफलता प्राप्त करेगा, व्यापार मनोनुकूल र होगी, लाब के अफसर हाथ आएंगे, व्यस्तता के चलते स्वास्थे खराब हो सकता है, प्रमाद न करें, सावधानी, जितना कठिन परिश्रम करेंगे, उतना ही आपको बड़ा सफलता मिलेगा, परिश्रम करना आपके लिए सर्वोत्तम रहेगा, उपाए, किसी शनी की प्रयास सफल रहेंगे, कोई बड़ा कार्य कर पाएंगे, व्यवसाय मनोन कूल लाब देगा, कार्य पूर्ण होंगे, प्रसन्नता रहेगी, प्रतिष्ठा बढ़ेगी, भाग्य का साथ मिलेगा, स्वास्थे का ध्यान रखें, जोखिम नर लें, भाईयों का सहयोग मिले आय में वृद्धी होगी, सावधानी, अती भोजन ग्रहन करने से परहेच करें तबियत, प्रभावित हो सकती है, उपाए, चीटियों को चीनी एवं आटा खिलावे, भाग्य का मीटर है, 75 प्रतिषत, धनू राशी, शुबरंग, मैरून, शुबंग, आठ, जल्दबाजी में कोई काम न करें, पूराना रोब परेशानी का कारण बन सकता है, कोई आवश्यक वस्तु गुम हो सकती है, चिन्ता तथा तनाव रहेंगे, क्वारों को वैवाहिक प्रस्ताव मिल सकता है, प्रयास सफ़र रहेंगे, निवेश शुब रहेगा, नौकरी में उन्नती होग व्यापार लाबदायक रहेगा, प्रमाद न करें, सावधानी, अपनी योजनाय बुप्त रखे, नहीं तो योजनाय सफल नहीं हो पाएगी, उपाए, पीला चना का दाल मंदिर में दान करें, भाग्य का मीटर है, 65 प्रतिशक्त, मकर राशी, शुभरंग, ब्रे, शुभंग एक, रोजगार में वृद्धी होगी, व्यावसाईक यात्रा लाबदायक रहेगी, बेरोजगारी दूर करने के प्रयास सफर रहेंगे, नवीन वस्त्राभूशन की प्राप्ती होगी, कोई बड़ा कार्य हो जाने से प्रसन्नता रहेगी, निवेश लाबदायक रहेगा, भाग्योन नती के प्रयास सफर रहेंगे, विवाद से बच्चे, आवश्यक वस्तु गुम हो सकती है, सावधानी, कटु भाशा बोलने से परहेज करे, उपाय, सर्सों के तेल का दीपक जलावे अच्छा रहेगा, भाग्य का मीटर है, 75 प्रतिशत, कुम्भ राशी, दो, अप्रत्याशित खर्च सामने आएंगे, कर्ज लेना पर सकता है, मस्तिश पीला हो सकती है, घर बाहर सहयोग प्राप्त होगा, भेट वो उपहार की प्राप्ती संभव है, बिरोजगारी दूर होगी, अचानक कहीं से लाब के आसार नजर आ सकते हैं, किसी बड़ी समस पर ध्यान रखें, उपाए, आज आप अनात बच्चों की देखभाल करें, आप अनाथालय में जाकर अनात बच्चों को भोजन करावे, आपके लिए अच्छा रहेगा, भाग्य का मीटर हैं, सत्तर प्रतिशत, नीन राशी, शुभरंग, सफेद, शुभन, चार, आखों क चोटवर रोग से बचाएं, कींती वस्तु गुम हो सकती है, पुराना रोग उभर सकता है, दूसरों के जगणों में न पढ़ें, हल्की हसी मजाक किसी से भी न करें, नकारात मकता रहेगी, अकारं प्रोध होगा, फाल्तु खर्च होगा, चिंता तथा तनाव रहेंगे, बेवजह कहा सुनी हो सकती है, जोखिम नले, सावधानी, आलस्यक अत्याग करें, और अपने स्वास्थे पर ध्यान रखें, उपाए, आज बंदरों को केलाखे लावे, आपके लिए लाव प्रद रहेगा, भाग्य का मीटर है, सत्तर प्रतिशत.